Hello friends, EduBlossom channel के वीडियोस में आपका welcome है, स्वागत है। आज EduBlossom चैनल के थ्रू हम जो वीडियो आपके साथ डिस्कस करने जा रहे हैं, शेयर करने जा रहे हैं, उस टॉपिक का नाम है how to fight mobile phone addiction. सुनने में बड़ा एक सिंपल इजी वर्ड यूज़ होता है एडिक्शन, और जब Mobile Phone addiction की बात करते हैं तो ये फील होता है कि ये कौन सी नई एडिक्शन हमने अपने साथ लगा ली है। आज एक छोटा सा बच्चा जब जन्म लेता है और वो जब छोटा बच्चा चलने फिरने लायक नहीं होता, वो अपने पालने में होता है, तो अगर उसकी मदर बिजी होती है तो उस, उसको Mobile Phone पकड़ा दिया जाता है ताकि उसकी लाइट दे के, उसका म्यूज़िक दे के बच्चा थोड़ी देर रोना बंद कर देता है और मदर भी अपना काम कर लेती है। बट वो एडिक्शन एक बार ऐसी लगती है, वो बच्चा चलने फिरने लग पड़ता है, छोटे स्कूल में जाता है, बड़े स्कूल में जाता है, कॉलेज में जाता है, उसकी शादी हो जाती है, वो जॉब करने लग पड़ता है और रिटायरमेंट भी हो जाती है। आज की डेट में इतना फास्ट Mobile Phone का ट्रेंड चला है कि आप छोटे बच्चे से लेके आप बुजुर्ग के हाथों में भी Mobile Phone देख सकते हो। Mobile Phone डिफरेंट एज के लोगों के लिए डिफरेंट अफेक्ट करता है। आज इस वीडियो में हम Mobile Phone addiction की बात सिर्फ एजुकेशन के साथ लिंक्ड स्टूडेंट्स के लिए करेंगे। बड़ों ने तो अपना करियर बना लिया हुआ है, उन्होंने अच्छी सैलरी भी लेनी शुरू कर दी है और जहाँ अपना वो बिजनेस कर रहे हैं। पर जो स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने अपना करियर बनाना है, जिन्होंने अपनी लाइफ फाइनल एक मुकाम तक लेके जानी है, उनके लिए Mobile Phone addiction कितना काम ख़राब कर सकता है और उसको इम्प्रूव करने के क्या तरीके हैं, हम इस वीडियो के थ्रू आपके साथ ज़रूर शेयर करेंगे। हमें उम्मीद है कि आपको हमारी वीडियो ज़रूर अच्छी लगेगी। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती है तो आप हमारे EduBlossom चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और लाइक ज़रूर कीजिए। तो शुरू करते हैं आज का topic how to fight mobile phone addiction, जो बेसिकली स्टूडेंट के ऊपर ही ओरिएंटेड होगा। आज की डेट में जो Mobile Phone addiction students में या टीनेजर्स में देखी जा रही है, आप इस वीडियो से समझ सकते हैं। पहली वीडियो में आप देखिए कि जैसे Mobile Phone की जो सलाखें बनी हुई हैं, जैसे जेल की सलाखें होती हैं, तो लड़की पीछे उसमें कैद है। तो होता क्या है, first you purchase mobile phone, आपने Mobile Phone खरीदा पैसे देके, फिर Mobile Phone ने आपको खरीद लिया। Mobile Phone ने आपको कैसे खरीदा? उसने आपका टाइम आपसे छीन लिया और टाइम is money. जब Mobile Phone ने आपसे आपका टाइम, आपका समय खरीद लिया, तो इसका मतलब आप खुद Mobile Phone के थ्रू खरीदे गए। स्टूडेंट्स का प्रेशियस टाइम जो कभी वापस नहीं आएगा, वो Mobile Phone के एक्सेसिव यूज़ में वेस्ट हो रहा है। ये जो आपके सामने पिक्चर्स दिखाई गए हैं, मुझे उम्मीद है कि आप इनको ज़रूर एग्री करोगे।
देखिए, पेरेंट्स ने जब अपने बच्चों को mobile phone लेके दिया तो पेरेंट्स ने कुछ बेनिफिट सोचे होंगे कि mobile phone के बेनिफिट्स क्या हैं, और हम इस चीज़ को डिनाई नहीं कर सकते कि अगर हम mobile phone को अच्छी तरह यूज़ करें तो हमें ऐसे बेनिफिट्स मिलेंगे जो पहले कभी अवेलेबल नहीं थे। अगर आप इंटरनेट को प्रॉपर यूज़ करना चाहते हो, internet is basket of knowledge, तो आप mobile phone के थ्रू इंटरनेट में कुछ भी ढूंढ सकते हो। आप अपनी स्टडी मटेरियल के बारे में कुछ भी ढूंढ सकते हो, जनरल नॉलेज के बारे में कुछ भी ढूंढ सकते हो, करंट अफेयर के बारे में कुछ भी ढूंढ सकते हो। So internet is basket of knowledge and you may check and download different topics, books and solved question papers. आपको कुछ भी परचेज करने की ज़रूरत नहीं है, आप रेफरेंस बुक्स खरीद सकते हो मार्केट से, उसकी जगह आप सीधा डाउनलोड कर लो, ई बुक अवेलेबल हैं इंटरनेट के थ्रू सॉल्व क्वेश्चन पेपर, दस साल के क्वेश्चन पेपर डाउनलोड कर सकते हो। आप अपनी पसंद की के यूट्यूब वीडियो यूज़ करके आप कोई भी टॉपिक समझ सकते हो जो आपको आपकी क्लास में या आपकी ट्यूशन में समझ नहीं आया। आपके टीचर या आपके ट्यूशन के जो टीचर हैं या स्कूल के टीचर हैं वो आपको एक टॉपिक बार-बार नहीं समझाएंगे, बट आप अगर यूट्यूब में जाते हो, आप अपनी कोई भी वीडियो डाउनलोड करते हो, वो आपके पास हमेशा रहेगी और जितनी बार आप चाहोगे आप यूट्यूब वीडियो के थ्रू अपनी प्रॉब्लम को बार-बार सॉर्ट आउट कर सकते हो। आप sharing of notes, picture and documents भी कर सकते हो थ्रू व्हाट्सएप, और व्हाट्सएप के बाद आपके पास अगर कोई डॉक्यूमेंट है उसका आप प्रिंट आउट भी ले सकते हो। आप वीडियो कॉलिंग भी कर सकते हो अपने पेरेंट्स के साथ, अपने दोस्तों के साथ, चाहे वो विद इन सिटी है, विद इन इंडिया है, विद इन अब्रॉड है, कहीं भी है, तो आप वीडियो कॉलिंग कर सकते हो। ऐसे लगेगा कि हम एक दूसरे के सामने ही बैठे हैं। आप ईमेल कर सकते हो जीमेल के थ्रू, याहू के थ्रू। इवन आप आज की डेट में न्यूज़पेपर पढ़ सकते हो किसी भी लैंग्वेज का, चाहे इंग्लिश है चाहे हिंदी है, चाहे कोई भी रीजनल लैंग्वेज है, आपको न्यूज़पेपर खरीदने की ज़रूरत नहीं है और आप न्यूज़पेपर घर बैठे बैठे ई पेपर थ्रू पढ़ भी सकते हो। आप डिक्शनरीज भी देख सकते हो, आप अपनी पसंद की वीडियो, म्यूजिक कुछ भी देख सकते हो। कुल मिला के क्या मतलब निकला कि अगर मैं बेनिफिट ऑफ mobile phone की बात करूं तो you can use it as a tool for your goals of life. और अगर मैं नुकसान की बात करूं, what are the harms of mobile phone, अगर आप mobile phone एडिक्ट हो गए तो आपको पता ही नहीं चलेगा कि आपने कितने घंटे, चार घंटे, पाँच घंटे, आठ घंटे, दस घंटे, कितने घंटे अपने mobile phone के सामने वेस्ट कर दिए। वो टाइम जो कभी वापस नहीं आएगा। आपको हेल्थ इशू भी फेस हो सकते हैं, आपकी आईसाइट वीक हो सकती है, रात देर तक जागोगे, सुबह देर से उठोगे और डिजीनेस फील होगी, आलसीपन बना रहेगा। आप अपना टाइम वेस्ट कर सकते हो इनअप्रोप्रिएट एडल्ट कंटेंट की वेबसाइट में जाके। सरकार की तरफ से कोशिश तो यही होती है कि एज बार फिक्स की जाए, पर कई बार ऐसी एडल्ट साइट में अगर आप जाते हो तो आपका टाइम ही वेस्ट होगा, क्योंकि ये आपका गोल नहीं है। और फाइनली क्या हुआ, you may fail to reach your goals during your study life. जो आप अपनी study लाइफ के थ्रू अचीव करना चाहते हैं, जो आपके गोल्स है, जो आपके पेरेंट्स के गोल्स है, आप उससे डेविएट हो सकते हो। So mobile phone is a good servant but not a good master, it is a bad master.
अब बात करेंगे what are the different tips, what are the different ideas जिसके थ्रू आप Mobile Phone की एडिक्शन को फाइट कर सकते हो, उससे आप लड़ सकते हो। देखिए, excess of everything is bad. अगर हम बात करें खाने पीने की, सोने की, ज़्यादा खाओगे ज़्यादा मोटे हो जाओगे, ज़्यादा सोओगे आलसी हो जाओगे। इसी तरह मोबाइल पे फ़ोन ज़्यादा यूज़ करोगे तो आपको एडिक्शन, आपको लत लग जाएगी। आपका टाइम कीमती है, don't waste it in living someone else life. आप क्यों अपना समय किसी और पे यूज़ कर रहे हो? किसी की फिल्म देख ली, किसी की बायोग्राफी पढ़ ली, इतना ही यूज़ करो कि आपका रिलैक्स हो माइंड। चार चार पाँच पाँच घंटे आप किसी को सर्च कर रहे हो तो उसकी क्या ज़रूरत है? Don't waste your time. आपका टाइम आपका है जो वापस नहीं आएगा। Don't document every minute of life, live it. आप ज़िंदगी जियो, हर चीज़ पे फोटो खींचना ज़रूरी नहीं है। खाने बैठे हैं तो टेबल पे बार बार फोटो क्लिक करनी ज़रूरी नहीं है। Believe in yourself, nothing can stop you unless you give the authority. आप जब तक नहीं चाहोगे कि आपको कौन डिक्टेट करे, कोई भी आपको डिक्टेट नहीं कर सकता। Be committed to your goals, time will never return again. Time एक बार चला गया वापस नहीं आएगा। Your goal in student life is to utilize the available time. तो स्टूडेंट्स, आपका जो गोल है, आपका क्या गोल है? आप अच्छे नंबर से पास होना चाहते हो, उसके बाद अच्छे कॉलेज में, चाहे वो इंजीनियरिंग कॉलेज है, चाहे वो मेडिकल कॉलेज है, चाहे एनडीए है, चाहे पैरामेडिकल है, जो भी है, उसमें आप एडमिशन लेना चाहते हो ताकि फाइनली आपको एक अच्छी जॉब मिले, अच्छी सैलरी मिले, या आपको अच्छा बिजनेस खोलने का मौका मिले। Mind it, time will never return back, your mobile can wait. आपको फ़ोन मिल सकते हैं बढ़िया बढ़िया, महंगे महंगे, पर टाइम वापस नहीं आएगा। आप अपने फ़ोन यूजेस को ट्रैक करना शुरू करो आज से ही, और टारगेट रखो कि आपने एक से दो घंटे पर डे, चौबीस घंटे में एक से दो घंटे से ज़्यादा यूज़ नहीं करना है। और उसी एक से दो घंटे में आपने अपने काम की चीज़ें, आपने स्टडी मटेरियल भी डाउनलोड करना है। इतना ही यूज़ करना है आपने, इससे ज़्यादा आपने यूज़ नहीं करना। आप नोटिफिकेशंस टर्न ऑफ कर दीजिए। नोटिफिकेशंस आपको डेविएट करती हैं कि ये देखूं वो देखूं, नहीं हो रही टर्न ऑफ तो आप शेड्यूल कर दो कि दिन में दो से तीन बार से ज़्यादा मुझे नोटिफिकेशंस ना मिले, ताकि आपका ध्यान सिर्फ पढ़ाई में लगा रहे और आपको ये डिस्टर्ब ना करे। सिंपल फ़ोन भी आप यूज़ कर सकते हो। आपने व्हाट्सएप, यूट्यूब यूज़ करना तो अपने पेरेंट्स के मोबाइल पे यूज़ कर सकते हो, तो आपके ऊपर चेक पॉइंट लगा रहे। आप अपने मोबाइल को अपना फ्रेंड बनाइए, as a knowledge bank use कीजिए, स्टडी रिलेटेड वीडियोस डाउनलोड कीजिए, स्टडी मटेरियल डाउनलोड कीजिए, स्क्रीनशॉट बनाइए, जो भी चीज़ समझ लगी है, वॉइस रिकॉर्डर मोबाइल में अवेलेबल होते हैं, अपनी लैंग्वेज में उसके नोट्स बना लीजिए, ताकि कल को जब आप उसको पढ़ो, आप उसको सुनो, तो आपको हर चीज़ आसानी से याद आ जाए।
हर रिकमेंडेशन को एक्सेप्ट करना ज़रूरी नहीं है, जो आपके काम की रिकमेंडेशन है उसको एक्सेप्ट करो, बाकी इग्नोर कर दो। अपना टाइम फ़ोन यूजेस पे मिनिमम करो और अपने पेरेंट्स के साथ, अपने भाई बहनों के साथ और अपने दोस्तों के साथ बचा हुआ टाइम यूटिलाइज करो, आप अच्छा महसूस करोगे। अपनी फैमिली, अपने फ्रेंड्स को अनाउंस कर दो मैं दो घंटे से ज़्यादा फ़ोन यूज़ नहीं करूँगा। अगर आपने दो घंटे से ज़्यादा यूज़ किया, आपकी फैमिली, आपको फ्रेंड्स आपको टोकेगी, आपकी ईगो हर्ट होगी, पर उसका फ़ायदा आपको होगा, आपको फिर टारगेट मिल जाएगा कि मैंने फ़ोन कम से कम यूज़ करना है। बड़ा अच्छा तरीका एक और है, वीडियो डाउनलोड की, मोबाइल से सिम बाहर निकाल दो, स्टडी मटेरियल डाउनलोड हो गया, इंटरनेट नहीं चलेगा, ना रहेगा बांस, ना बजेगी बांसुरी, ना रहेगा सिम, ना रहेगा इंटरनेट। सो कुल मिला के हमने इस वीडियो में आपके साथ जो टिप्स यूज़ की है, हमें पूरी उम्मीद है कि अगर आप उस टिप्स को यूज़ करते हैं तो आपका ज़रूर Mobile Phone Addiction कम करने की हेल्प मिलेगी, मदद मिलेगी। हमें उम्मीद है दोस्तों आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। आप इस EduBlossom चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, अपने कमेंट्स हमें कमेंट बॉक्स में डालिए ताकि आने वाले वीडियो में हम अच्छे कंटेंट लेके आपके साथ ज़रूर अपने डिस्कशन के और नॉलेज शेयरिंग के आइडियाज से शेयर कर सकें। Thanks very much again for sharing, liking and watching our video. Thank you very much.